हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज के वीडियो में भाई बात करेंगे Kia Seltos के HTK वेरिएंट के बारे में कि HTK वेरिएंट में क्या कुछ फीचर्स आपको मिल जाते हैं, कितना क्या इस गाड़ी का प्राइस है और क्या कुछ नया इस गाड़ी में एड ऑन हुआ है या नहीं हुआ है, वो सारी चीज़ें आप लोगों के साथ आज के वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहना और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो ये अपने पास HTK वेरिएंट है जिसमें कि आपको आगे टर्न इंडिकेटर मिलता है, उसके पीछे पार्किंग लाइट दी गई है, हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स इस वेरिएंट में भी दिए गए हैं और नीचे हेलोजन प्रोजेक्टर फॉग लैंप्स दिए गए हैं ब्लैक कलर की सराउंडिंग के साथ में। सिल्वर कलर की जो स्किड प्लेट है वो फ्रंट में दी गई है और ब्लैक कलर के साथ में ग्रिल आपको मिल जाती है, उसके ऊपर और नीचे सिल्वर कलर में ग्रिल गार्निश दी गई है डायमंड कर्लिंग पैटर्न के साथ में। और जो किया का नया लोगो है वो बोनट पे आप देख सकते हैं। तो ओवरऑल फ्रंट लुक जो है SELTOS की बहुत ही ज़बरदस्त लगने वाली है। ये फ्रंट और साइड लुक का कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं। अब चलें साइड प्रोफाइल में, तो 16 इंच के ब्लैक कलर के स्टील व्हील के साथ में आपको टायर्स दिए गए हैं और जो व्हील कवर है वो भी इसी के साथ में मिल जाता है। किया का नया लोगो व्हील कवर के ऊपर दिया गया है। ब्लैक कलर की बॉडी किट का यूज़ किया गया है जो कि गाड़ी में पीछे तक जाती है। ब्लैक कलर के साथ में ही डोर सिल्क क्लेडिंग भी दी गई है। 190 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस गाड़ी में मिल जाती है। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। एबीएस और ईबीडी के साथ में जो ब्रेकिंग है वो अच्छी खासी आपको मिल जाती है। बॉडी कलर और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन के साथ में ORVMs दिए गए हैं और उन्हीं के ऊपर एलईडी टर्न इंडिकेटर प्लेस किए गए हैं। A pillar piano black finish में, B pillar matte black finish में और ऊपर फ्लोटिंग रूफ रेल्स आपको मिल जाती हैं सिल्वर और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन के साथ में। बॉडी कलर में डोर हैंडल्स दिए गए हैं। साइड और बैक लुक का जो कॉम्बिनेशन है वो यहाँ से आप देख सकते हैं अच्छे से। बात करें रियर की तो हेलोजन टेल लैंप्स आपको दी गई हैं जो कि अच्छी खासी लुक आपको दे देती हैं। पीछे मेटेलिक सिल्वर कलर में नंबर प्लेट एप्लिक दी गई है और किया का लोगो उसी के ऊपर प्लेस किया गया है और उसके नीचे यहाँ आपको मिलता है रिवर्स कैमरा। जो रिफ्लेक्टर्स हैं वो यहाँ साइड में बॉडी पे प्लेस किए गए हैं। ब्लैक कलर में बम्पर दिया गया है और उसी के ऊपर चार पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं और नीचे सिल्वर कलर की स्किड प्लेट भी दी गई है जो कि काफ़ी अच्छी लुक इस गाड़ी को दे देती है। ऊपर चलें तो डिफोगर और वाइपर इस वेरिएंट में नहीं मिलता है। हाई माउंट स्टॉप लैंप और शार्क फिन एंटीना आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो रियर लुक, फ्रंट लुक या साइड लुक, लुक कहीं से भी आप देख लीजिए अच्छी आपको मिलने वाली है इस गाड़ी की। अब चलते हैं इंटीरियर की तरफ, तो रिमोट कंट्रोल चाबी मिल जाती है, लॉक, अनलॉक और बूट अनलॉक बटन के साथ में। फ्लिप की है तो ये बटन दबा के आप चाबी को बाहर निकाल सकते हैं। और अब एक बार चलते हैं गाड़ी के अंदर कि क्या कुछ इस वेरिएंट में आपको मिलने वाला है। तो सिल्वर फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स दिए गए हैं, चारों ही पावर विंडोज़ दी गई हैं। Driver window one touch down function के साथ में आपको मिल जाती है, लेकिन वन टच अप फंक्शन के साथ में नहीं दी गई है। जो ओ हैं वो पावर एडजस्टेबल दिए गए हैं, लेकिन ऑटो फोल्डेबल नहीं दिए गए हैं। उसके नीचे स्पीकर, बोतल होल्डर दरवाजे पे दिए गए हैं और जो दरवाजे का इंटीरियर है वो आपको पूरा ब्लैक कलर में ही मिलने वाला है। उसके बाद चलते हैं ड्राइवर सीट पे। तो ड्राइवर सीट की हाइट एडजस्ट करने का जो ऑप्शन है वो आपको दिया गया है। बैकरेस्ट एडजस्ट कर सकते हैं, सीट को आगे पीछे कर सकते हैं और फैब्रिक में आपको जो सीट्स हैं वो दी गई हैं। एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं फ्रंट सीट्स के ऊपर। और ये है इस गाड़ी का डैशबोर्ड। डुअल टोन में बहुत ही बढ़िया इस गाड़ी की जो डैशबोर्ड की लुक है वो आपको मिलती है। ड्राइवर के राइट साइड में यहाँ आपको फोग लैंप और लाइट के कंट्रोल्स दिए गए हैं। सिल्वर फिनिश के सराउंडिंग के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं और पियानो ब्लैक फिनिश जो एमआईडी के ऊपर का पार्ट है वहाँ पे किया गया है। ये है इस गाड़ी का MID meter, semi digital MID meter मिल जाता है। स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर, टेम्परेचर और फ्यूल आपको एनालॉग दिखता है और उसके अलावा जितने भी डिटेल्स हैं वो आप डिजिटल देख सकते हैं। इस वेरिएंट में multi trip, average speed, average fuel consumption, digital clock, distance to empty, door ajar warning, low fuel warning, instantaneous average, gear shift indicator और गियर इंडिकेटर जैसे जो फीचर्स हैं वो मिल जाते हैं। स्टीयरिंग के ऊपर आपको साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स दिए गए हैं। डुअल एयरबैग के साथ में ये गाड़ी आती है और किया का नया लोगो आप स्टीयरिंग पे देख सकते हैं। राइट साइड में डिटेल वगैरह देखने के लिए जो बटन है वो दिया गया है। सिल्वर फिनिश के यूज़ के साथ में बहुत ही बढ़िया जो स्टीयरिंग की लुक है वो आपको मिलने वाली है। स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट का कोई ऑप्शन स्टीयरिंग में नहीं दिया गया है। अब चलते हैं सेंटर कंसोल पे। तो सेंटर कंसोल पे आपको मिलता है आठ इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि चार स्पीकर और दो ट्विटर के साथ में दिया गया है। Apple CarPlay, Android Auto, USB और ब्लूटूथ से कनेक्ट हो सकता है। साथ ही साथ एरकेमिस जो ऐप है उससे भी कनेक्ट हो सकता है। वायरलेस फोन प्रोजेक्शन का जो फीचर है वो भी अब इस गाड़ी में एड ऑन कर दिया गया है। तो कुल मिला के यही एक नया फीचर इस गाड़ी में एड ऑन किया गया है। टिप के ऊपर क्रोम फिनिश के यूज के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं। सेंटर में हैजार्ड स्विच दिया गया है और नीचे आपको मिल जाते हैं मैनुअल एसी और हीटर के कंट्रोल्स। पियानो ब्लैक की बैकग्राउंड के साथ में अच्छी लुक आपको मिल जाती है। उसके नीचे आपको फ़ोन रखने की जगह मिल जाती है। 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट, यूएसबी और फास्ट चार्जिंग का पॉइंट दिया गया है। छोटा मोटा सामान आप अपना रख सकते हैं। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में ये गाड़ी आती है। दो कप होल्डर्स और स्टोरेज के साथ में आर्मरेस्ट आपको मिल जाता है इस वेरिएंट में भी। डुअल टोन में जो डैशबोर्ड है उसका आप पैटर्न देख सकते हैं, जो टेक्सचर फिनिश है वो यहाँ पे आपको मिलती है। और ये है इस गाड़ी का ग्लोबॉक्स कंपार्टमेंट जहाँ पे कि आप अपने डॉक्यूमेंट वगैरह रख सकते हैं। डे नाइट आईआरवीएम दिया गया है जिसको कि आप मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। Sunglass holder push on push off button के साथ में कैबिन लाइट दी गई है। वैनिटी मिरर को ड्राइवर वाले सनवाइजर पे दिया गया है, ड्राइवर वाले सनवाइजर पे नहीं दिया गया है। फिक्स ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं और पीछे कैबिन में भी जो लाइट है वो आपको मिल जाती है। ये था इस गाड़ी का फ्रंट कैबिन। अब चलते हैं रियर में। तो रियर दरवाजे पे भी सिल्वर फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स, पावर विंडो के कंट्रोल, स्पीकर और बोतल होल्डर दरवाजे पे दिया गया है। और ये है इस गाड़ी की रियर सीटिंग। तो जो लुक है गाड़ी की वो बहुत बढ़िया आपको मिलने वाली है। पीछे फिक्स हेडरेस्ट दिए गए हैं और जो रियर पार्सल ट्रे है वो इस वेरिएंट में नहीं दी गई है। एक बार बैठ के देख लेते हैं कि स्पेस कितना क्या है। तो स्पेस का कोई इशू भाई SELTOS में नहीं होता है, पूरा लेग रूम मिलता है। लेकिन जो थाई सपोर्ट है वो मुझे थोड़ी सी कम महसूस होती है इस गाड़ी में। और यहाँ पे मिलते हैं rear AC vents, fast charging का जो पॉइंट है वो भी दिया गया है और फ़ोन होल्डर भी आपको पीछे मिल जाता है। पीछे की सीट पे बैठने के बाद इस तरह की जो डैशबोर्ड लुक है वो आपको दिखने वाली है। तो डैशबोर्ड लुक काफ़ी ब्यूटीफुल इस गाड़ी में लगती है क्योंकि डुअल टोन का जो यूज़ है वो किया गया है और पियानो ब्लैक फिनिश का भी यूज़ किया गया है। ये था इस गाड़ी का इंटीरियर। और अब चलते हैं एक बार बूट की तरफ और चेकआउट करते हैं कि वहाँ क्या कुछ मिल जाता है। तो रिक्वेस्टिंग सेंसर के साथ में आपको पावर बूट मिल जाता है। 433 लीटर का काफ़ी बड़ा बूट स्पेस दिया गया है। पीछे हैंगिंग हुक और जो बूट लाइट है वो आपको मिल जाती है। फोल्डेबल फ्लोर दिया गया है और इसी के नीचे आपको मिलता है 16 इंच का स्पेयर व्हील जो कि ब्लैक कलर का स्टील रिम होने वाला है। फ्रंट से लेकर रियर तक की जो लुक है वो भी बढ़िया आपको मिल जाती है और दरवाजे पे कोई इंडिकेशन आपको नहीं दिया गया है। अब चलते हैं इंजन की तरफ। तो इस गाड़ी में चौदह सौ सत्तानवे सीसी, एक सौ तेरह बी एच पी, एक सौ चौवालीस एन एम टॉर्क और 17 किलोमीटर पर लीटर के एवरेज के साथ में four cylinder smart stream 1.5 litre D O H C M P F I petrol engine दिया गया है जो कि ठीक ठाक पावर इस गाड़ी को दे देता है। बात करें क्वालिटी की तो जो बोनट है वो काफ़ी हैवी यार मुझे महसूस होता है, लेकिन जो 2020 मॉडल की क्रैश टेस्ट रेटिंग है वो है 3 स्टार। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के प्राइसिंग की। तो इस गाड़ी की जो एक शोरूम कीमत है यानी कि एच टी के वेरिएंट की वो है दस लाख चौहत्तर हज़ार रुपये और जो ऑन रोड है वो पड़ती है लगभग बारह लाख बीस हज़ार रुपये की। तो काफ़ी अच्छी कीमत है और उसी के साथ साथ जो फीचर्स हैं वो भी ठीक ठाक गाड़ी में मिल जाते हैं। एसयूवी है तो हो सकता है कि उस वजह से भी आपको प्राइसेस जो हैं ज़्यादा लगें। तो भाई यही था आज का review Kia Seltos H T K variant new logo के साथ में और एक नए फीचर के साथ में। कोई भी क्यूरी हो, कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।